स्वागत है दोस्तों आपका I to study team पर। इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ दोस्तों कक्षा12वीं त्रैमासिक परीक्षा 2023-24, विषय है आपका हिंदी का, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट पेपर बताने वाली हूँ कि किस प्रकार आपका पेपर आएगा दोस्तों। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। इस वीडियो में आपको फुल इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ कि हिंदी का पेपर आपका क्लास ट्वेल्थ का त्रैमासिक पेपर किस प्रकार आएगा, ठीक है। बिल्कुल सेम टू सेम इसी प्रकार आपका पेपर आएगा दोस्तों। कुल पेजों की संख्या रहेगी आपकी आठ रहेगी, कुल पेज रहेंगे आपके आठ, ठीक है। और पूर्णांक रहेगा आपका अस्सी नंबर रहेंगे आपके पास तेईस और समय रहेगा आपके पास तीन घंटे का, ठीक है।
कुल प्रश्न का।
तो इसी प्रकार आपका पेपर रहेगा और यहाँ पर आपके निर्देश दिए गए हैं, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। ये निर्देश दिए हैं, आप इनको देख लीजिएगा। यहाँ से आते हैं आपके सही विकल्प। पहला क्वेश्चन दिया गया है, सही विकल्प का चयन करें। दोस्तों आपको इसी प्रकार क्लास ट्वेल्थ के ऑल सब्जेक्ट के पेपर करवाए जाएंगे, त्रैमासिक पेपर की तैयारी करवाई जाएगी। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना है आपको। चलो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। इस वीडियो में आपको हिंदी का पेपर करवाऊंगी और नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इंग्लिश का पेपर करवाऊंगी। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, सही विकल्प का चयन कीजिए। तो ये छः आपको सही विकल्प दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, हो ना जाए पत में रात कहीं सोच सोच कर जल्दी जल्दी कौन चलता है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं आपको कुत्ता, ऑप्शन दिया है कुत्ता, पंथी, कवि, बाज। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा पंथी, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया अगला क्वेश्चन है, दसवां रस माना गया है करुण को, श्रृंगार को, भयानक को, वात्सल्य को। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा वात्सल्य को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, परचेजिंग पावर का अर्थ है, परचेजिंग पावर का अर्थ है, इसमें ऑप्शन दिए गए हैं सामान खरीदने की शक्ति, अग्रिम राशि, इच्छा। तो इसमें हो जाएगा आपका राइट आंसर खरीदने की शक्ति, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, वे विभिन्न शब्द जिनका स्रोत संस्कृत नहीं है, भारत में ग्राम्य क्षेत्रों अथवा जनजातियों में बोली जाने वाली विभिन्न भाषा परिवारों के हैं, कहलाते हैं। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं विदेशी शब्द, क्षेत्रीय शब्द, तकनीकी शब्द, निपात शब्द। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्षेत्रीय शब्द। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, यशोधर बाबू अपना आदर्श मानते थे। तो ऑप्शन दिए गए इसमें अपने शाले को, अपनी पत्नी को, भूषण को, कृष्णदा को। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका कृष्णदा को। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, रेडियो समाचार की भाषा ऐसी हो। तो इसमें ऑप्शन है जिसमें सामासिक और तत्सम शब्दों की बहुलता हो, जिसमें आम बोलचाल के शब्दों का प्रयोग हो, जिसमें जो समाचार वाचक आसानी से पढ़ सके, जिसमें कठिन शब्द हों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा आपका जिसमें आम बोलचाल के शब्दों का प्रयोग हुआ हो, प्रयोग किया गया हो। ठीक है, इस प्रकार आपके सही विकल्प कंप्लीट होते हैं। अब आते हैं आपके रिक्त स्थान। तो पहला दिया गया है रिक्त स्थान की पूर्ति करना है क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। पहला क्वेश्चन है, नागा अर्जुन खालिस्तान के कवि हैं। तो इसमें हो जाएगा आपका आधुनिक काल के कवि हैं। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे रंगीन और हल्की चीज़ है, क्या है? पतंग है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बाईस से छब्बीस मात्रा वाले शब्द छंद को, मात्रा वाले छंद को कहा जाता है सवैया। अगला क्वेश्चन है, त्यागपत्र उपन्यास के लेखक कौन है? जैनेन्द्र कुमार। अगला क्वेश्चन है, वे शब्द जो किसी ज्ञान विज्ञान के विशेष क्षेत्र में एक विशिष्ट तथा निश्चित अर्थ में प्रयुक्त किए जाते हैं कहलाते हैं, तकनीकी शब्द कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, यशोधर बाबू ने दफ्तर से लौटते हुए रोज जाने की रीति अपनाई। इसमें हो जाएगा बिरला मंदिर, बिरला मंदिर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगला है, भारत में पहला छापा खाना खालिस्तान में खोला गया। तो इसमें हो जाएगा गोवा में खोला गया। ठीक है, आई होप आप सभी लोगों को ये अच्छे से समझ में आ रहे होंगे दोस्तों। अब देखते हैं, अब आती है आपकी क्वेश्चन नंबर तीन पर आती है सही जोड़ी। यदि दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी प्रकार ऑल त्रैमासिक पेपर की तैयारी के लिए आईएमपी क्वेश्चन मिल सकें और त्रैमासिक पेपर का पैटर्न पता चल जाएगा किस प्रकार आएगा। और इसी प्रकार हम आपको ऑल सब्जेक्ट के पेपर करवाएंगे। ठीक है, इसलिए आपको क्या कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
क्वेश्चन नंबर तीन पे दी गए हैं सही जोड़ी। पहली दी गई आपको पतंग, तो इसकी हो जाएगी आलोक धनबा। अगला है महाकाव्य, तो इसका हो जाएगा आपका पूर्वापर संबंध, ये हो जाएगा आपका घ। अगली दी गई है आपको जिठौत, तो इसमें हो जाए जेठ का पुत्र। अगला है रचना के अनुसार वाक्य के प्रकार कितने होते हैं? तीन होते हैं। मनोहर श्याम जोशी, मनोहर श्याम जोशी तो सिल्वर वेडिंग। अगला है मुद्रित माध्यम की विशेषता, मुद्रित माध्यम की विशेषता शब्दों को, शब्दों का स्थायित्व, शब्दों का स्थायित्व, ठीक है। तो इस प्रकार आपको इनको फेस टू फेस लिखना है, ये आपकी सही जोड़ी हो जाएंगी, ठीक है। अब आते हैं आपके एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है सुदर्शन। पहला क्वेश्चन है दूरदर्शन वाले कैमरे के सामने बैठे अपाहिज से बार बार प्रश्न क्यों पूछते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा इसलिए प्रश्न पूछते हैं कि वह रो दे जिससे कि कार्यक्रम सफल हो। अगला क्वेश्चन है जहाँ काव्य की शोभा वृद्धि का आधार शब्द हो वहाँ कौन सा अलंकार होता है? वहाँ होता है शब्दालंकार। अगला क्वेश्चन है गन्ने के पके हुए गाढ़े रस को क्या कहा जाता है? गुड़ या राब, ठीक है, गुड़ या राब, इसका ही शब्द होता है गुड़। अगला है चूरन। अगला क्वेश्चन है चूरन बेचने का काम कौन करता था? भगत जी करते थे। अगला पांच क्षेत्रीय शब्द लिखिए, लोटा, तौलिया, थैली, नून, साकल। अगला है कृष्णदा का वास्तविक नाम क्या था? कृष्णानंद पांडे। अगला है डेडलाइन किसे कहते हैं? किसी कार्य की अंतिम सीमा को डेडलाइन कहते हैं, ठीक है। I hope आप सभी लोगों को ये भी अच्छे से पांच भी दिए गए आपको सत्य सत्य।
क्वेश्चन नंबर पाँच
पहला क्वेश्चन है सीधी बात भाषा के चक्कर में टेढ़ी फंस गई, ये सही हो जाएगा। अगला है शांग रूपक अलंकार रूपक अलंकार का प्रकार नहीं है, सही हो जाएगा। अगला है भक्तिन का जीवन संघर्षशील संघर्षशील रहा है, तो ये भी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला है लोक प्लस उक्ति से लोकोक्ति शब्द की उत्पत्ति हुई है, ये भी आपका राइट हो जाएगा। अगला है मनोहर श्याम जोशी को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ये भी सही हो जाएगा। अगला है कंप्यूटर में, भारत में कंप्यूटर शिक्षा बढ़ रही है, तो ये भी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार आपका क्वेश्चन नंबर पाँच कंप्लीट होता है। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर छः से आते हैं दोस्तों आपके क्वेश्चन दो दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। यहाँ से तो क्वेश्चन नंबर छठवें पे दिया गया है नई कविता की दो विशेषताएं एवं दो कवियों के नाम लिखिए। इसका दो वाला क्वेश्चन है, प्रयोगवादी कविता की विशेषताएं लिखिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इन सभी क्वेश्चन को आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है।
जो स्टूडेंट
ये पेपर कंप्लीट कर लेते हैं, उसमें से आपको पूरे पेपर आपको कंप्लीट कर लेना है। इसमें से आपको बहुत सारे क्वेश्चन त्रैमासिक पेपर में देखने को मिलेंगे और इसी पैटर्न पर आपका पेपर आएगा। क्वेश्चन नंबर सात पे दिया गया है, स्नेह सुरा से क्या आशय है? और अधवा वाला क्वेश्चन है, बच्चे किस बात की आशा में नीडों से झांक रहे होंगे? अगला है, महाकाव्य और खंडकाव्य में अंतर लिखिए। अधवा वाला क्वेश्चन है, दो खंडकाव्य और उनके रचनाकारों के नाम लिखिए। ये दो दो नंबर के क्वेश्चन चल रहे हैं दोस्तों, तो इनको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, अच्छे से याद कर लेना है। विरोधाभास अलंकार की परिभाषा लिखिए। अगला है, व्यतिरेक अलंकार की परिभाषा लिखिए। क्वेश्चन नंबर दसवीं पे दिया गया है, गद्य की विधाओं को प्रमुख एवं गौण विधाओं में वर्गीकृत करके लिखिए। इसका दो वाला क्वेश्चन दिया गया है, निबंध किसे कहते हैं, किन्हीं दो निबंधकारों एवं दो निबंध दो दो निबंधों के नाम लिखिए। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर दिया गया है, लागन न चुकाने पर जमींदार ने भक्तिन को क्या सजा दी? ठीक है, इसका दो वाला क्वेश्चन दिया गया, इसका दो वाला क्वेश्चन दिया गया है आपको, बाजार का जादू क्या है, वह कैसे काम करता है। और बारहवां क्वेश्चन है, लोकोक्ति और मुहावरे में अंतर लिखिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इन सभी क्वेश्चन को आपको अच्छे से पढ़ लेना है दोस्तों। बारहवीं का अधवा दिया गया है, तकनीकी शब्द किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। क्वेश्चन नंबर तेरह पे दिया गया है, शब्द युग्म क्या है, उदाहरण सहित लिखिए। अधवा वाला क्वेश्चन है, शब्द शक्ति के बारे में। क्वेश्चन नंबर चौदह पे दिया गया है, यशोधर बाबू ने किस नदा से जिन जीवन मूल्यों को पाया था वह आप उपयोग हो सकते।
में लिखिए।
क्वेश्चन नंबर सोलह पे दिया गया है।
हैं।
अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर रघुवीर राय अथवा हरिवंश राय बच्चन का साहित्य परिचय लिखिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, दो रचनाएं लिखना है इनकी, कला पक्ष, साहित्य में स्थान लिखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सत्रह पे दिया गया है, निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर जैनेन्द्र अथवा महादेवी वर्मा का साहित्य परिचय लिखिए, दो रचनाएं, भाषा शैली और साहित्य में स्थान, ठीक है। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर अठारह पे, सोरठा छंद की परिभाषा लिखिए। तीन नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, सवैये छंद की परिभाषा और उदाहरण सहित लिखिए। अब आता है क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे दिया गया है आपको, निम्नलिखित अपठित गद्यांश वाक्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखना है। आपको ये क्वेश्चन दिए गए इनको आपको पढ़कर इनके आंसर लिखना है। उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक लिखिए, तो आपको ये पढ़ लें। पहले क्या करना है दोस्तों, इसमें ये करा करो, पहले तो ये क्वेश्चन पढ़ा करो। मैं इसको आपको सॉल्व करने, अपठित गद्यांश को सॉल्व करने की ट्रिक बता रही हूँ, चाहे वो हिंदी हो या इंग्लिश हो या संस्कृत हो, किसी भी सब्जेक्ट में हो, टेंथ वालों के लिए संस्कृत में, ठीक है। तो आपको पहले क्या करना है, पहले इसको नहीं पढ़ना है, पूरे गद्यांश को नहीं पढ़ना, पहले आप क्वेश्चन पढ़ना है, क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, तो पहले वाली क्वेश्चन पढ़ लेना है आपको, पूरे क्वेश्चन पढ़ लेना, इसके बाद आप गद्यांश पढ़ोगे तो आपको पूरे आंसर मिल जाएंगे और कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा और टाइम भी कम लगेगा। इसलिए इसमें आप उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक लिखिए। दूसरा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा अब तक क्यों नहीं बन पाई और हिंदी किस देश में आगे बढ़ रही है। इसी प्रकार आपको ये पूरे क्वेश्चन पढ़ लेना है, फिर इनके आंसर आपको इसमें ढूंढना है, मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे दिए गए हैं, आप देख लीजिएगा। और अगला दिया गया है इसका दो वाला, और इसका ये अधवा वाले दिए गए हैं, आपको इसको भी कर लेना है, इसके पहले क्वेश्चन पढ़ना है। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर बीस भी दिया गया है, पद्यांश का भावार्थ लिखना है, ये आपको पढ़ लीजिएगा, फिर इनके आंसर भी आपको इनके भावार्थ लिखना है। ये गद्यांश दिया गया है आपको, अधवा वाला दिया गया है, ये आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे दिया गया है, इसको भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसको आपको देख लेना है, पढ़ लीजिएगा इनको। क्वेश्चन नंबर बाईस पे दिया गया है, तो इसका अधवा वाला क्वेश्चन नंबर बाईस पे दिया गया है, नगर पालिका अध्यक्ष को जल की अनियमित आपूर्ति के संबंध में शिकायत पत्र लिखना है आपको। और इसका अधवा वाला दिया गया आपकी नाना जी को गांव से वापस लाने पर आप अपनी मधुर स्मृतियों पर एक पत्र लिखना है, चार नंबर का, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। और क्वेश्चन नंबर तेईस में आपको रूपरेखाएं लिखना है, चार नंबर की हैं, ठीक है। इस प्रकार दोस्तों आपका पेपर कंप्लीट होता है। आई होप आप सभी लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। इसको आप एक बार और देख लीजिएगा, इन सभी क्वेश्चन को आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। यदि दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।